हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद, वंदे मातरम, सुप्रभात। यूपी ट्रिपल एस का रिजल्ट आउट हो चुका है और जो लेखपाल की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रहा है कि लेखपाल के लिए बताइए कुछ और कब तक आ सकता है वैकेंसी। तो देखिए वैकेंसी तो जल्दी आने वाला है और यूपी ट्रिपल एस के रिजल्ट की भी मैं बताया था कि इसी मंथ आ जाएगा अक्टूबर के लास्ट में, और आप लोगों का आ गया था। हालांकि 25 तारीख को कमेंट करना शुरू हुआ था कहाँ आपका रिजल्ट कहाँ रह गया, बट फाइनली दो तीन दिनों बाद डेफिनेटली आ गया। ओके, तो बात करते हैं लेखपाल का अठहत्तर सौ, अठहत्तर सौ बयासी ऐसा कुछ पोस्ट था, सात हज़ार आठ सौ बयासी समथिंग पोस्ट निकला था न्यूज़पेपर्स में। मैं कटिंग लगा दूंगा, आप लोग देख लेना। तो अब उसका बता रहे हैं कि 15 गुना बुलाया जाएगा, 15 गुना मतलब एक लाख तीस हज़ार समथिंग ऐसा बैठ रहा है, ठीक है। कैलकुलेशन भी आगे मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा कि क्या कैलकुलेशन होगा। तो अगर हम पंद्रह नब्बे परसेंटाइल का भी निकालते हैं ना, पेट का नब्बे परसेंटाइल भी निकालते हैं, तब भी वो बहुत ज़्यादा बन रहा है। तो ये कैलकुलेशन तो बन ही नहीं रहा है। तो आप ये मान के चलिए अगर, अगर परसेंटाइल पे डिपेंड करता है, अगर आयोग परसेंटाइल पे मांगता है तो ये समझिए 95 परसेंटाइल वाले भी, अ, 95 परसेंटाइल जिसका है उसका सिलेक्शन हो सकता है। अगर आपका 90 परसेंटाइल बन रहा है तो आप बाहर हो उनके हिसाब से, ठीक है। और जो मुझे लग रहा है वो है कि, अ, कट ऑफ देना चाहिए, नंबर्स पे कट ऑफ देना चाहिए, परसेंटाइल पर नहीं, क्योंकि इस तरीके से बहुत सारे बच्चे बाहर हो जाएंगे, करीब करीब 16 लाख बच्चे बाहर हो जाएंगे। और इसमें अपीयर किए थे लगभग 18 लाख समथिंग बच्चे अपीयर किए थे, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। न्यूज़पेपर में आज निकला हुआ टोटल नंबर्स ऑफ कैंडिडेट कितने ने, अ, एग्जाम कॉन्वेंशन को दिया था। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं स्क्रीन पर और समझते हैं पूरा सिनेरियो।
अब हम लोग इसको अच्छे से समझते हैं। देखो पेट में 18 लाख समथिंग बच्चे अपीयर हुए और अगर 18 लाख का हम लोग 90% निकालते हैं, 90 परसेंटाइल निकालते हैं, तो आपका निकलेगा ये 16 लाख बीस हज़ार, ठीक है। लेकिन एग्जामिनेशंस में अगर हम 18 लाख में से इस 90 परसेंटाइल वाले को घटाते हैं तो लगभग 2,20,000 बच्चे निकलते हैं जो कि मेंस के लिए क्वालिफाई करते हैं। अगर, अगर सुन लेना, अगर 90 परसेंटाइल वाले को बुलाता है लेखपाल के लिए तब, तब इतने बच्चे क्वालिफाई कर रहे हो, ठीक है, क्लियर है। लेकिन आयोग ने क्या बोला भाई, आयोग ने ये कहा है कि 7800 पोस्ट है, 7882 पोस्ट है लेखपाल के लिए, 15 गुना बुलाएगा। इसका क्या मतलब हो कि एक, एक लाख अठारह हज़ार दो सौ तीस इतने बच्चों मेंस के लिए जाओगे, ठीक है। तो अगर 90 परसेंटाइल वालों में इतने बच्चे क्वालिफाई कर रहे हो तो अ-, इसमें से इसका क्या मतलब है, पचास हज़ार, पचास हज़ार प्लस बच्चे, लगभग ये आपका मान के चलिए 70,000 बच्चे, 70,000 बच्चे बाहर हो जा रहे हैं, 70,000 बच्चे बाहर हो रहे हैं अकॉर्डिंग टू आयोग, ठीक है। अगर 15 गुना बुला-, बुलाता है बच्चे को तब, ठीक है। तो इसीलिए परसेंटाइल का खेल यहाँ पर चलने वाला नहीं है, और अगर चलेगा तो ये समझिए कि इतने सारे बच्चे बाहर हो जाओगे।
करीब 16 लाख बच्चे, ये सब बाहर हो जाओगे और इतने सारे बच्चे आओगे, बहुत सारे बच्चों को लॉस हो जाएगा इस तरीके से, मेंस आप लोग दे ही नहीं पाओगे। तो जो मेरा मानना है वो करना चाहिए आयोग को, इस ऐसा करना चाहिए आयोग को कि वो कट ऑफ बना देना चाहिए। लाइक जनरल का 50% या 50 मार्क्स जनरल का है तो बुला देना चाहिए। ऐसा कुछ करना चाहिए जिससे कि most of the student appear हो पाएँ, ठीक है। ओबीसी का लगभग आप 45 पे सिलेक्शन करवा दीजिए, ऐसा कर सकते हैं तो ज़्यादा बच्चे अपीयर हो जाएंगे। या ये तो मेरा अनुमान है, आप जनरल को आप 70 कर सकते हो, 60 कर सकते हो, वो आप पर डिपेंड करता है कितना करना चाहिए। लेकिन जो परसेंटाइल वाला खेल है ना, और अगर परसेंटाइल के हिसाब से अगर बुलाते हैं तो ये समझिए कि जिसके 95% है ना, ओनली वही बच्चा lekhpal के लिए अपीयर होगा। तो आप समझ लीजिए अगर आपके 95 परसेंटाइल बन रहे हैं तो आप वेल एंड गुड, आप प्रिपरेशन कीजिए। लेकिन मैं कहूँगा कि भैया सब लोग प्रिपरेशन कीजिए, क्योंकि अभी ना यूट्यूब पर जितने भी लोग हैं, जितने भी टीचर्स हैं, सब लोग जो भी कुछ बता रहे हैं या मैं भी कुछ बता रहा हूँ, तो इस पर आपको ट्रस्ट नहीं करना है, क्योंकि अभी आयोग ने ये चीज़ें क्लियर ही नहीं किया है कि वह परसेंटाइल पे बनाएगा या फिर उसका फाइनल कट ऑफ आएगा, ठीक है। एक अनुमान लगा रहे हैं सब लोग, और ये भी मेरा भी ये अनुमान ही है, ठीक है। तो आप लोग निराश ना होइए, प्रिपरेशन कीजिए और कमेंट कीजिए आपका कितना मार्क्स बना है और कितना परसेंटाइल बन रहा है, और अपने प्रिपरेशन को शार्प कीजिए, क्योंकि अभी तक कुछ क्लियर है नहीं, ये सब अनुमान लग रहा है। और ठीक है, क्लियर है। अगर 15 गुना बुलाता है तो 1,18,230 बच्चे बुलाएगा मेंस के लिए, और अगर 90 परसेंटाइल के हिसाब से करेंगे तो भैया 2,20,000 बच्चे क्वालिफाई करेंगे मेंस के लिए। लेकिन 90 परसेंटाइल नहीं, फिर 95 परसेंटाइल निकालना पड़ेगा, और क्या ना, ठीक है, समझ में आ गया है होप।